Hello everyone, welcome to my YouTube channel English literature zone. आज के वीडियो में हम लोग baugmaree जो कि toru dutt की one of the famous poem है उसका समरी पढ़ेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो जो है काफ़ी इजी लैंग्वेज में है और वीडियो के थ्रू अगर आपका हेल्प होता है, वीडियो आपके सिलेबस का है, तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा वीडियो आपको कैसा लगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। Baugmaree is a famous poem of Toru Dutt. Toru Dutt की काफी फेमस पोएम है baugmaree, who is known as first Indian poetess, जो कि फर्स्ट इंडियन पोएटेस के रूप में जानी जाती है, to write in French and English at a time. मतलब जो दोनों चीज में लिखती थी, फ्रेंच में भी और इंग्लिश में भी, एट ए टाइम, उस टाइम लिखती थी फ्रेंच और इंग्लिश में। When Indian writers were facing a lots of criticism from English literature, जब इंडियन राइटर को इंग्लिश लिटरेचर मतलब लिखने में ही, इंग्लिश साहित्य लिखने में ही बहुत सारा क्रिटिसिज्म का सामना करना पड़ रहा था, आलोचना का सामना करना पड़ रहा था, उनको जज किया जा रहा था, उस टाइम ये जो पोएटेस है मतलब फ्रेंच और इंग्लिश दोनों में लिखती थी। She wrote in both language, French as well as English. तो वो दोनों में लिखी हुई है, फ्रेंच में और एज वेल एज इंग्लिश में। हर वर्क, उनके, उनका जो वर्क है S F gleaned in French field, a volume of French poem she had translated into English. तो ये जो फ्रेंच वर्क है उनका, उसको वो लोग वो मतलब इंग्लिश में भी ट्रांसलेटेड की, ट्रांसलेट की। Toru wrote poems, Toru Dutt जो है पोएम्स लिखे जैसे कि Sita, Lotus, Ancient Ballad, Legend of Hindustan, the Trees of Life, Our Casuarina Tree and many more. और भी ढेर सारी है जो कि उनका आ, काफी फेमस पोएम है। प्रेजेंट पोएम, हम लोग का जो प्रेजेंट पोएम है baugmaree is the form of sonnet, एक सोनेट के फॉर्म में है। सोनेट क्या होता है? फोर्टीन लाइन्स की पोएम जो होती है उसको सोनेट कहते हैं। इट हैज टू पार्ट्स, और इस पोएम का जो है दो पार्ट्स है। एन ऑक्टेव, पहले तो ए, एट लाइन का एक पार्ट है ऑफ एट लाइन्स, ऑक्टेव यानी एट लाइन्स का एक पार्ट है, एंड ए सेस्टेट और ऑफ सिक्स लाइन, और नीचे सिक्स लाइन का एक पार्ट है जो मतलब छह लाइन का है और ऊपर आठ लाइन, तो आठ और छह टोटल चौदह हो गया, और जो कि फोर्टीन लाइन्स का पोएम है, इस वजह से इसको सोनेट भी कहा गया है baugmaree को। इट्स राइम स्कीम इज, अब इसका राइम स्कीम दिया हुआ है ए बी बी ए, फिर है ए बी बी ए, फिर C D C D double E, इसका राइम स्कीम है इस पोएम का। This sonnet shows Toru Dutt's deep love for nature, और ये जो सोनेट है हम लोग का प्रेजेंट पोएम baugmaree, वो toru dutt के का मतलब लव को शो करता है, नेचर को लेके, प्रकृति को लेके जो उनका प्यार है वो दिखाता है। अब आगे है Toru Dutt loves tree very deeply. Toru Dutt जो है ना ट्री से है ना बहुत ज्यादा प्यार करती थी और भी बहुत डीपली लव करती थी। हर अनदर पोएम, उनकी जो दूसरी पोएम है आवर कैजुरीना ट्री, जो कि हम ऑलरेडी समरी इसका अपलोड कर चुके हैं, critical appearance. Like this poem, मतलब कैजुरीना ट्री के तरह ही इस पोएम में भी toru dutt जो है shows Toru as a poetess of nature, तो खुद को मतलब as a poetess of nature दिखाती है। कैजुरीना ट्री में भी वही वो ट्री के बारे में लिखी थी और baugmaree में भी वही वो ट्री के बारे में ही लिखी है, नेचर के बारे में ही लिखी है।
अब आगे है Baugmaree is concerned as of her of her excellent poem, one of excellent poem माना जाता है जो कि काफी फेमस है baugmaree Toru Dutt का। The title of the poem is very suggestive and apt reflecting her love. Title जो है पोएम का काफी उपयुक्त, काफी सही है और रिफ्लेक्ट करता है उनके लव को फॉर नेचर, मतलब नेचर को लेके जो उनका लव है वो दिखाता है। baugmaree यानी कहीं मतलब कहीं ना कहीं बागवानी, गार्डन, पेड़ पौधे से रिलेटेड है। And inclination towards romantic poetry, और उनके झुकाव को भी दिखाता है रोमांटिक पोएट्री के तरफ। The garden, जो अब गार्डन बगीचा का बात हो रहा है, Baugmaree which was the garden of Dutt family, जो कि दत्त फैमिली जो Toru Dutt है उनकी फैमिली का गार्डन है, is the main theme of the poem. Poem का मेन थीम वही है कि उनकी फैमिली का जो गार्डन है baugmaree. The poetess has describe the scenic beauty of her garden in it, और पोएटिस जो है इसमें अपने गार्डन की सीनिक ब्यूटी यानी प्राकृतिक सुंदरता को डिस्क्राइब कर रखी है। अब आगे है, पोएम तो काफी छोटी है, मतलब सिर्फ 14 लाइंस की पोएम है। तो अब आगे है कि जिसमें वो सिर्फ गार्डन के बारे में, पेड़ पौधों के बारे में ही बात की है। The gardens cover her home on the outskirt of Kolkata. तो गार्डन जो है ना उनको होम को, उनके होम को, Toru Dutt के होम को, घर को कवर करता है, जैसे कि कोलकाता के बाहरी इलाके को, को कवर करता रहा है, ठीक है, जैसे वो मतलब बाहरी इलाके से उनके घर को कवर करता है। Toru Dutt presents a beautiful description of the garden. अब यहाँ पे एक ब्यूटीफुल डिस्क्रिप्शन देती है Toru Dutt गार्डन का, गार्डन के बारे में लिखती है संक्षेप से। शी सेज, वह कहती है, the whole garden is encircled by a green, by a sea of green leaves which are bright and bright and not dull. मतलब सी ऑफ ग्रीन लीव्स, समुद्र के हरे पत्ते के तरह मतलब से पूरा गार्डन है ना इंसर्कल्ड है, मतलब घिरा हुआ है, जो कि ब्राइट है, काफी चमकीले हैं, एंड नॉट डल, जो कि नीरस नहीं लगते हैं, मतलब जिस ऐसा नहीं है कि बेजान है, जो काफी अच्छे दिखते हैं। There are contrasted colours, light green colour of tall tamarinds, मतलब कॉन्ट्रास्टेड कलर, अलग अलग कलर का प्रयोग किया गया है, जैसे कि टॉल जो टेमरिड है मतलब इमली का पेड़ है जो कि लाइट ग्रीन कलर का है, हल्का ग्रीन कलर का, and deep green colour of mango trees, और एक गहरा ग्रीन कलर का है जो मैंगो का पेड़ है। The tall palm trees, अब जो लंबा सा पाम का ट्री है, तार का पेड़ है, नॉर्मली जो गांव वाँव में देखने को मिलता है। अपीयर लाइक ग्रे, जो कि एक ग्रे पिलर की तरह दिखता है, मतलब आसपास नॉर्मली गांव में नहीं मतलब दिखता है, बट ऐसे नॉर्मली आपको कोई भी इलाके में हर जगह तार का पेड़, ये जो पाम ट्री है वो नहीं मिलेगा। तो नॉर्मली हम गांव में देखे हुए हैं, इस वजह से मतलब ध्यान है कि हाँ गांव में मिलता है। And red colour attract a lot so, और ये तो मतलब तार का पेड़ है ही, उसके बाद जो रेड कलर जो है गार्डन का वो काफी अट्रैक्ट करता है। So she has used it like a fascination, तो जो रेड कलर है ना उसको एक आकर्षण की तरह यूज की हुई है पोएट अपने पोएम में, डिस्क्रिप्शन में, जब वो डिस्क्राइब कर रही है अपने गार्डन को। There are many sycamore trees in her garden, उनके मतलब गार्डन में सीमुअल ट्री है। सीमुअल ट्री एक ट्री आता है ना जिसपे रेड कलर के फूल खिलते हैं और पूरा ट्री ही रेड दिखने में लगता है, मतलब उस पर पत्ते भी रेड, मतलब थोड़ा रेड ही लगता है पूरा, तो वो सीमुअल ट्रीज है। Which appears to be red in colour, जो कि पूरा रेड दिखता है, जो हम ऑलरेडी बता चुके हैं। और आप मतलब देख सकते हो यहाँ पे आपको वीडियो में मिल जाएगा साइड में पिक्चर सेमुअल ट्रीज क्या होता है स्क्रीनशॉट में। To be red in colour है, गिविंग ए वाइब्रेंट लुक, और जो कि गार्डन को ये जो रेड कलर है सीमोल ट्रीज का वो काफी अच्छा लुक देता है, वाइब्रेंट चमकीला तरक भरक अच्छा सा लुक देता है गार्डन को। There are almost cotton trees, वहां पे प्राय कॉटन ट्रीज भी, एंड हैव मरून फ्लावर, और जो कॉटन ट्रीज है ना उनके ऊपर क्या है, मरून फ्लावर है, विच लुक्स वेरी रेड, जो कि बहुत ज्यादा रेड दिख रहे हैं। And they are are startling like trumpet sounds which are leaning over the quiet pools. और ये क्या कर रहे हैं ना, एक ट्रम्पेट, एक ट्रम्पेट एक मतलब क्या होता है म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है, उसकी तरह साउंड निकाल रहे हैं, हैं साउंड निकाल रहे हैं, which are leaning over the quiet pools, जो कि पुल की तरफ झुके हुए हैं। Bamboos are standing on the eastward, अब पूर्व की तरफ बम्बूज यानी बांस का पेड़ खड़ा है, and look lovelier than others, और दूसरों से काफी सुंदर दिख रहा है इन मून लाइट, मतलब जब सन की लाइट जो बम्बू का पेड़ है, बांस का पेड़ है, उस पर पड़ता है तो मतलब काफी दूसरों से, दूसरे पेड़ से काफी सुंदर दिख रहा है वो पेड़। White lotuses are looking like a cup of silver, अब व्हाइट कलर का जो लोटस है उनके गार्डन में कमल का फूल है, एक मतलब कैसा दिख रहा है, कप ऑफ सिल्वर की तरह दिख रहा है। In the midst of such natural beauty, मतलब बिल्कुल बीच में है व्हाइट कलर का लोटस जो कि मतलब काफी नेचुरल ब्यूटी दिखता है, प्राकृतिक सुंदरता की तरह दिख रहा है, और एक सिल्वर के कप की तरह दिख रहा है। One is sure to feel free and cheerful in such a beautiful scenic atmosphere. और अगर कोई भी व्यक्ति इस सुंदर दृश्य को देखकर क्या करेगा, काफी मतलब कोई भी व्यक्ति जो इस सुंदर दृश्य को देखेगा, जो भी मतलब पोएट डिस्क्राइब की हुई है, तो काफी वो स्वतंत्र और खुश महसूस करेगा। मतलब कोई भी नॉर्मली आप भी कोई गार्डन देखोगे तो आपको अंदर से अच्छा फील होगा, मतलब जो जहाँ पे ढेर सारे पेड़ पौधे, रंग बिरंगे फूल, तो पोएट का तो खुद का गार्डन है तो उनको कुछ ज्यादा लगाव है, तो वो बोल रही है कि कोई भी देखेगा तो काफी ज्यादा अंदर से मतलब खुशी का फील करेगा। अब आगे है, Toru calls her garden a primeval Eden of Eden to be seen only with amazement because of her it was heaven. अब टोरू दत्त क्या करती है ना, अपने गार्डन को प्रीमेवल एडन बोलती है। प्रीमेवल यानी प्राचीन एडन। अब गार्डन ऑफ एडन क्या है, गार्डन ऑफ एडन स्वर्ग में है, हेवन में है। तो यहाँ पे वो टोरू दत्त अपने पोएम को भी गार्डन ऑफ एडन उसी से कंपेयर करती है, और जो बोलती है कि सीन ओनली विथ अमेजमेंट, जिसको सिर्फ आश्चर्यचकित होकर देखा जा सकता है, because of because for her it was heaven, क्योंकि उनके लिए जो है उनका गार्डन वो एक हेवन की तरह, एक स्वर्ग की तरह है।
The the referring of Eden Garden shows her deep reading in the Bible और जो वो मतलब ईडन गार्डन को के बारे में डिस्कस कर रही है अपने पोएम में, यह दिखाता है कि वो बाइबल बाइबल को रीड कर रखी है, क्योंकि बाइबल में ही कहानी है गार्डन ऑफ ईडन की, जिसमें एडम और ईव भगवान द्वारा पहले मानव बनाए गए थे, तो उसी की कहानी है। तो यही दिखाता है कि ये लाइन यही शो करता है कि वो जो मतलब बाइबल से भी काफी ज्यादा मतलब रीड कर रखी है, जुड़ी हुई है। And her inclination towards the Christian faith, और क्रिश्चियन फेथ को लेकर मतलब वो क्रिश्चियन धर्म को लेकर उनके झुकाव को भी दिखा दर्शाता है, क्योंकि वो वहां पे गार्डन ऑफ ईडन का यूज किया जो कि बाइबल के बुक से लिया गया है स्टोरी गार्डन ऑफ ईडन का। This poem reveals Toru sensitivity towards nature on a high scale. Toru Dutt की जो नेचर को लेकर लगाव है, संवेदनशीलता है, उसको काफी ऊपर मतलब हाई स्केल पे दिखाता है यह poem. As it colours her soul, जैसे कि मतलब उनके सोल का ही कलर हो, आत्मा का। It also highlights her love for nature, उनके नेचर को लिए जो उनका लव है वो भी हाईलाइट करता है ये poem. In describing the garden, अब गार्डन के बारे में जब वो डिस्क्राइब कर रही थी, सी अडप्ट ए सिंपल डिक्शन, बहुत सिंपल सिंपल वर्ड का यूज करती है। The most beautiful line of this poem is, अब इस पोएम का जो मोस्ट ब्यूटीफुल लाइन है, तो यहाँ पे तीन लाइन लिखा हुआ है पोएम का। Red red and struggling struggling like a trumpet sound, but nothing can be lovelier than the raises of bamboo और to the eastward eastward when. तो ये तीन लाइन लिखा हुआ है पोएम का। फिर आगे है सो नाउ, इस तरह अब हम वी कैन से दैट, इसलिए अब हम कह सकते हैं कि Baugmaree is one of the most famous poem of Toru Dutt. Toru Dutt का one of the most famous poem था baugmaree, इन विच जिसमें कि शी टेल्स अस, जो हम लोग को बताती है the beauty of nature, beauty of nature के बारे में बताती है। तो यहाँ पे वीडियो खत्म होता है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा, आपके सिलेबस का है, वीडियो के थ्रू आपका हेल्प हुआ, तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करके भी बताइएगा वीडियो आपको कैसे लगा, और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।